तो हेलो दोस्तों, मैं हूं harsh Verma और आप देख रहे हैं अपना favourite channel alpha beta and gamma verma. तो दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आप लोगों के लिए class 10th का एक ऐसा physics का पहला chapter light reflection and refraction chapter की पूरा इंट्रोडक्शन लेके आया हूं कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना होगा और काफी ज्यादा पोर्शन इस वीडियो में हम कवर भी करने वाले हैं। बस ray diagrams और न्यूमेरिकल्स को छोड़ के आज हम इसमें 70% चैप्टर इजीली कंप्लीट कर लेंगे। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे हमारे chapter light reflection and refraction, जो चैप्टर का नाम है, इन तीन टर्म्स को ही हम पहले समझेंगे। सो, सबसे पहले Light, Light जो होती है ड्यूअल नेचर करती है। आप इलेवेंथ में पढ़ने वाले हैं कि Light होती क्या है। सो, Light जो है ड्यूअल नेचर करती है, वेव भी होती है और पार्टिकल भी होते हैं, तो हमें सिर्फ Light का पता होना चाहिए। उसके बाद Refraction, अब ये Refraction क्या होता है? Refraction होता है, सपोज ये एक सरफेस है, स्मूथ सरफेस है, mirror मान लेते हैं हम। अब इसके ऊपर किसी एक सोर्स से, सपोज ये कोई एक सोर्स है, एक रे आई, अब वो इस स्मूथ सरफेस के ऊपर जैसे ही वो पड़ी वो रिफ्लेक्ट बैक हो गई या फिर बाउंस हो गई या रिफ्लेक्ट हो गई। सो, इस तरीके से जो Light इधर आके वापस रिफ्लेक्ट हुई, इस पूरे प्रोसेस को हम कहेंगे Refraction. अब इसकी अगर कंडीशन देखें कि Refraction की कंडीशन क्या-क्या हो सकती है, सबसे पहली कंडीशन होगी कि एक सोर्स होना चाहिए सबसे पहले तो, उसके बाद एक mirror या फिर कोई एक स्मूथ शाइनी सरफेस होना चाहिए। नेक्स्ट टर्म आता है Refraction. अब ये Refraction टर्म आप लोगों के लिए काफी नया टर्म है, ये मैं आपको लाइक प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको Refraction का ये एक डेमो दिखा देता हूं जो कि हमारा प्लेन mirror से। देखिए सपोज ये एक mirror है जो एक ऐसे स्मूथ सरफेस है, इसके ऊपर इस सोर्स से मान लीजिए एक Light आई, यहां से आकर वापस रिफ्लेक्ट बैक इधर हो जाएगी। सो ये हो गई हमारी Refraction. इसकी Refraction यहां से आई, ये एक सोर्स था, ये एक सोर्स से Refraction इस पे आई। अब एक स्मूथ शाइनी सरफेस था, इसकी वजह से ये वापस उसी एंगल पे रिफ्लेक्ट बैक हो गई। अभी हम चैप्टर में law of reflection भी इजीली पढ़ने वाले हैं, तो डोंट वरी, अभी मैं आपको सब चीजें बताने वाला हूं। अब हम टर्म देखेंगे Refraction. Refraction का मतलब क्या होता है मैं आपको डायरेक्ट करके दिखा देता हूं। उसके लिए मुझे चाहिएगा एक मार्कर और एक ग्लास में वाटर, जो कि ग्लास एक वाटर देखिए आधा भरा हुआ है। अब आप सबसे पहले यहां पर Refraction का टर्म अच्छे से समझिएगा, बिकॉज इसके ऊपर आपका एक क्वेश्चन तो इजीली आएगा ही आएगा। देखिए मैं इसको इसके अंदर डालूंगा और आप यहां से देखिए जहां आपको ऊपर दिख रहा है, क्या सीधा का सीधा ही आपको नीचे भी दिखेगा। देखिए देखिए यहां से मैंने ऊपर देखिए कहां डाला है और नीचे देखिए इसकी पोजीशन हल्की सी जो है डिफ्लेक्ट हो रखी है, हल्की सी एंगल चेंज हुआ है। सो यही होता है हमारा Refraction. Refraction मतलब जो अभी ऊपर का जितना पोर्शन है वो एयर के अंदर है और नीचे का जो है वो वाटर के अंदर है। सो दोनों के स्पीड जो है ट्रैवल करने की अलग हो गई, इस वजह से हल्का सा डिफ्लेक्शन इनमें आ गया है। देखिए देखिए मैं थोड़ा पास से आपको दिखा देता हूँ। देखो आ गया ना। सो ये होता है हमारा Refraction, जो अभी हमें इस चैप्टर में आगे डिटेल में पढ़ना होगा। सो अब हम बात करते हैं हमारा सेकंड पॉइंट, जो कि है हमारा, सबसे पहले हमने तीनों वर्ड्स को समझ लिया कि Light, Refraction और Reflection क्या होता है। अब हम पढ़ेंगे law of reflection। जो Reflection है ना, इसके बारे में एक लॉ है, वो हमें आपको इजीली पढ़ना होगा। काफी इंपॉर्टेंट लॉ ये है आपके class 10th के बोर्ड एग्जाम्स के लिए। देखिए सेम डायग्राम यही रहेगा, बस इस सोर्स को हम हटा देंगे। देखिए ये हमारा यही डायग्राम रहेगा। डायग्राम में हम ये रे देखेंगे। सो जो ये एक सोर्स से जो एक रे आ रही है, यहां से ये एक सोर्स है, समझ लीजिए एक पेन, यहां से जो रे जा रही है mirror के ऊपर, वो होगी हमारी इन, इन तो ये हो गई हमारी इंडिसेंट रे। अब जो यहां पर ये रे तो आ गई, ये हमारा एक mirror हो गया। अब इस पे आके ये जो इंडिसेंट रे थी हमारी, ये रिफ्लेक्ट बैक हो गई। सो ये रे हमारी हो गई रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे। अब जो यहां पर लॉ बनता है वो यहां से बनता है, ये है हमारा normal to the incidence. Suppose हम कोई भी अगर एक एंगल बनाते हैं, सो एक लाइन तो जो होती है जिस एंगल लाइन पे एंगल बना होता है वो हो गया हमारा नॉर्मल टू द इंसिडेंस। तो ये है हमारा नॉर्मल टू द इंसिडेंस। अब यहीं से लॉ क्या बनता है, देखिए ये जो नॉर्मल टू द इंसिडेंस और नॉर्मल टू ओ सॉरी इंसिडेंस रे से जो एंगल बनेगा वो हो गया हमारा इंसिडेंस एंगल, मतलब एंगल आई। अब जो एंगल हमारा नॉर्मल टू द इंसिडेंस और रिफ्लेक्टेड रे से बनेगा वो हो गया हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल या एंगल ऑफ Reflection जिसे आप कह सकते हैं एंगल आर. सो अब लॉ यही बना कि जो एंगल आई है और एंगल आर है ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। सो पहला लॉ क्या बन गया, angle I is equals to angle, angle I is equals to angle R. ये बन गया हमारा पहला लॉ। जो ये पूरा आपको समझ आया ना, जो line normal to the incidence और इंसिडेंस रे से जो एंगल बनेगा वो हो गया हमारा एंगल टू इंसिडेंस। जो एंगल हमारा नॉर्मल टू इंसिडेंस और रिफ्लेक्टेड रे से बनेगा वो हो गया हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल। तो ये दोनों आपस में हो जाएंगे इक्वल। अब सेकंड पॉइंट क्या बने है, सेकंड इसका लॉ बनेगा कि reflected incidence ray, reflected ray और नॉर्मल टू द इंसिडेंस, ये तीनों चीजें एक ही प्लेन पे लाई करनी चाहिए। कहने का मतलब देखिए, सपोज यहां पे एक एग्जांपल ले लेता हूं, ये एक mirror है, ये भी एक mirror है। अब इंसिडेंस रे तो यहां से आ रही है, रिफ्लेक्टेड रे यहां से जा रही है, ये इसकी इंसिडेंस, ये इसकी इंसिडेंस, ये इसकी रिफ्लेक्टेड, ये इसकी रिफ्लेक्टेड। बट ये नहीं होना चाहिए कि इसका एंगल आई इसके एंगल आर के बराबर है, नहीं, एक ही प्लेन पे जो इंसिडेंस रे है, एक ही प्लेन पे जो रिफ्लेक्टेड रे है, एक ही प्लेन पे जो नॉर्मल टू द इंसिडेंस है, तीनों चीजें एक ही उस पे होनी चाहिए, एक ही प्लेन पे लाइक करनी चाहिए, तभी ये हमारा फर्स्ट वाला पॉइंट प्रूव हो जाएगा। लिख देता हूं मैं यहाँ पर, अ, incidence ray, ray, reflected ray और normal to incidence all lie on same plane. ठीक है, आप चाहो तो मैं इसके एनसीईआरटी भी आपको दिखा सकता हूं। वेट अ मिनट, ये देखिए मैं आप लोगों के सामने इस लॉ की एनसीईआरटी में क्या लाइंस लिखी है वो भी आपके आगे पढ़ देता हूं। देखिए फर्स्ट लिखा है the angle of incidence is equal to angle of reflection. मैंने आपको क्या बताया, angle of incidence is equals to angle of reflection. Second point इसमें लिखा है the incident ray, the normal to the incidence and the reflected ray all lie in same plane. मैंने आपको यही चीज बताई कि इंसिडेंस रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल टू द इंसिडेंस तीनों चीजें सेम प्लेन पे लाई करनी चाहिए। सो ये हो गया हमारा angle, oh sorry, law of reflection. Law of refraction अलग आएगा, सो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होना। अब हम बात करेंगे mirror के बारे में। सो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं हमारे mirror के बारे में। जी हाँ, अब हम बात करने वाले हैं हमारे मिरर्स के बारे में। आपको मेरे पीछे मेरा फोन वगैरह दिख रहा होगा। सो अब हम बात करेंगे हमारे mirror के बारे में। सो mirror कितने टाइप के हो सकते हैं आपके हिसाब से? अब आप बोलोगे भाई mirror तो एक ही टाइप का होता है जिसमें हम अपना शक्ल देखते हैं, जिसमें हमें अपना पीछे का दिखता है। नहीं, mirror काफी ज्यादा टाइप्स के होते हैं। हम अभी पढ़ने वाले हैं दो टाइप के mirror on the basis of their shape के बेसिस पे। शेप के बेसिस पे mirror होते हैं दो टाइप्स के। ये हो गए हमारे दो टाइप के mirror, पहले प्लेन mirror और नेक्स्ट हो गए हमारे स्फेरिकल mirror. सो स्फेरिकल mirror और प्लेन mirror आप बहुत ही अच्छे से जानते हैं, उनसे काफी अच्छे से यूज्ड टू हैं, बट मैं आपको फिर भी एक बार दिखा देता हूं कि प्लेन mirror कैसे हुई। ये जो आपके नॉर्मल हमारे घरों में होते हैं वो होते हैं हमारे प्लेन मिरर्स। अब हमारे स्फेरिकल मिरर्स कौन से होते हैं? स्फेरिकल मिरर्स हमारे यूज होते हैं हमारे व्हीकल्स में, हमारे रियर व्यू में, जो हमारे साइड में पीछे देखने के लिए लगे होते हैं वो होते हैं हमारे स्फेरिकल मिरर्स, तो वो होते हैं हमारे यूज। अब स्फेरिकल mirror भी दो टाइप के होते हैं, जो कि हो गए हमारे कनकेव एंड convex mirror. अब क्या आप में से मुझे कोई ये बता सकता है कि जो हमारी गाड़ियां होती हैं, हमारे व्हीकल्स होते हैं, उनके रियर व्यू में concave mirror होता है या convex mirror होता है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर आंसर दीजिएगा। सो, अब हम पढ़ते हैं सबसे पहले प्लेन mirror के बारे में, क्योंकि हम पहले इसके बारे में पढ़ेंगे फिर इसके बारे में पढ़ेंगे, बिकॉज प्लेन mirror के बारे में हमें बहुत थोड़ा सा ही पोर्शन कवर करना है। सो, पहले हम इस पोर्शन को खत्म कर देते हैं। तो प्लेन mirror को स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ चार वर्ड्स या फिर mirror को स्टार्ट करने से पहले हमें हमारे कुछ चार वर्ड्स समझने होंगे, जो कि है हमारे, देखिए आप, रियल, इन्वर्टेड, वर्चुअल, इरेक्ट। या फिर आपको एक वर्ड याद रखना पड़ेगा जो कि है हमारा, जो इन सबसे मिलके बनेगा वो कि है हमारा रिवर। सो रिवर वर्ड हमें यहां पर याद रखना पड़ेगा। अब रियल का मतलब क्या होता है? रियल, अगर कोई इमेज रियल बन रही है तो वो कैसी इमेज बन रही है? पहला पॉइंट याद रखेंगे हम कि जो रियल इमेज है वो हमेशा स्क्रीन पे ऑब्टेन होती है। ये कभी भी आपको mirror में दिखेगी नहीं, ये हमेशा आपको स्क्रीन में ही दिखाई देगी। प्लेन mirror में हमें कभी भी वैसे हमें दिखती नहीं है, ये स्क्रीन के ऊपर ही हमें दिखाई देगी। अब इन्वर्टेड, इन्वर्टेड का मतलब हो गया उल्टा, मतलब ये पेन इस तरफ सीधा ऊपर है, ये उल्टा है। सो ये है हमारा इन्वर्टेड। इन्वर्टेड का मतलब हो गया उल्टा, जहां इमेज उल्टी बनेगी। Virtual and erect. So next word है हमारा वर्चुअल। वर्चुअल मतलब हो गया हमारा जैसे कि जैसे हमारा ऑब्जेक्ट था सेम वैसी हमारी वो जो हमारा इमेज है वो फॉर्म हो जाएगी। नेक्स्ट है इरेक्ट। इरेक्ट मतलब सीधा। इरेक्ट मतलब हमारी इमेज एकदम सीधी बनेगी। अगर हम mirror के सामने सीधे खड़े हैं तो हमारी इमेज भी सीधी हमको दिखाई देगी, हमारे सर ऊपर पैर नीचे नहीं दिखाई देंगे। सो ये चार वर्ड हमें इनको समझने से पहले समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। सो अब हम बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लेन mirror. तो चलिए अब उनको भी हम देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लेन mirror. मतलब प्लेन mirror की क्या-क्या विशेषताएं हैं, प्लेन mirror से जो जो हमारी इमेजेस बनेंगी उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, उनकी क्या-क्या खूबियां हैं। अब ये क्वेश्चन काफी साल पूछा जाता है, काफी बार पूछा जा चुका है और काफी बार आता भी है, तो आप इस पॉइंट को अच्छे से समझिएगा। देखिए प्लेन mirror मतलब क्या, देखिए मैं आपको प्लेन mirror में आपको इतनी देर से दिखा रहा हूं, आप अभी तक पहचान चुके होंगे, ये है हमारा प्लेन mirror. सो अब इस प्लेन mirror के सामने अगर मैं खड़ा हूं तो मेरी इसमें कैसी इमेज बनेगी। सबसे पहली बात मेरी, देखिए मैं इसमें कैसा लग रहा हूं देख लेता हूं। सो मेरी इसमें इमेज जो है वो एकदम सीधी बन रही है। और अभी मैंने आपको चार वर्ड बताए थे, रिवर, रिवर मतलब देखिए रिवर से जो मैं कहना चाहता था आर आई वी ई आर, मतलब रियल एंड इन्वर्टेड एक साथ बनेगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट हमेशा एक साथ बनेगा। सो, अगर मेरी सीधी इमेज बन रही है, मेरी इमेज इरेक्ट बन रही है, सो वो वर्चुअल भी होगी। सो मेरा पहला पॉइंट क्या हो गया, इमेज जो होगी वो मेरी वर्चुअल और इरेक्ट होगी, इरेक्ट होगी। अब मेरा सेकंड पॉइंट क्या बनेगा, मैंने जो अपने mirror में देखा, मेरा जितना बड़ा फेस मुझे लगता है उतना ही बड़ा इसमें भी दिख रहा है, मतलब कोई साइज में अंतर नहीं है। सो सेम साइज का बन रहा है। सो नेक्स्ट हमारा क्या आ गया, सेम साइज, जिसको मैग्निफिकेशन भी कह सकते हैं।
Same size of object and image. So same size हमारा ऑब्जेक्ट और इमेज का बन गया है। थर्ड पॉइंट जो हमारा बनता है इसकी इमेज का वो होता है हमारा लेटरल इन्वर्जन। अब ये वर्ड आपने काफी बार सुना होगा। आप अगर अपने एक प्लेन mirror के सामने अपने आप को खड़ा देखेंगे, देखिए मैंने अपना राइट हैंड अप किया है बट मुझे इसमें वो हैंड मेरा लेफ्ट साइड पे शो हो रहा है। ये एक प्रॉपर्टी है हमारे प्लेन mirror की, कैरेक्टरिस्टिक है हमारे प्लेन mirror की लेटरल इन्वर्जन। मतलब अगर हमने mirror के सामने अपना राइट हैंड अप किया है तो हमें वो लेफ्ट साइड में विजिबल होगा, लेफ्ट हैंड अप किया है तो वो हमें mirror में हमारे राइट साइड में विजिबल होगा। अगर आपने अभी तक ऐसा कभी नोटिस नहीं किया है सो अभी भाग के प्लेन mirror के सामने जाओ और जल्दी से नोटिस कर लो। सो नेक्स्ट क्या बन गया, इमेज जो बनेगी वो हमारी बनेगी लेटरली इन्वर्टेड। अब यहां पर हमें सिर्फ इन्वर्टेड नहीं लिख देना है, बिकॉज अभी मैंने आपको बताया इन्वर्टेड मतलब उल्टा होता है। सो लेटरली इन्वर्टेड ऐसे उल्टा, लेफ्ट राइट में उल्टा, एक्स वाई में उल्टा नहीं, लेफ्ट राइट में उल्टा। सो ये बन गया हमारा लेटरली इन्वर्टेड इमेज भी हमारी होती है। फोर्थ पॉइंट बनेगा जो कि हमारी बनती है ये, क्योंकि ये रियल तो बन नहीं रही है, सो स्क्रीन पे तो है नहीं, सो ये इमेज बनती है हमारी behind the mirror. Behind the mirror हमें ये इमेज शो होती है। अब इसका, अब इसका फिफ्थ पॉइंट जो हम लिखेंगे वो हम लिखेंगे हमारे मैग्निफिकेशन के ऊपर। जो इसका मैग्निफिकेशन होता है वो होता है हमारा plus one, positive one, positive one. अब ये पॉजिटिव वन मैग्निफिकेशन का एक फॉर्मूला भी हम पढ़ेंगे, अभी मैं आपको बता देता हूं। हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। सो अब अगर सेम बन रहा है तो अगर दो सेंटीमीटर का अगर मेरी इमेज बन रही है, दो सेंटीमीटर का मेरा ऑब्जेक्ट था, सो वन ही आएगा ना। सो इसका मैग्निफिकेशन ऑलवेज वन रहे। अभी आपको मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लेन mirror समझा दिए हैं, आप इनको नोट कर लीजिए बिकॉज ये आपके काफी ज्यादा पूछे जाती हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लेन mirror मैंने आपको यहाँ पर करवा दी है। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं हमारे आज की वीडियो के लास्ट टॉपिक पे, जो कि है हमारा स्फेरिकल मिरर्स के बारे में थोड़े से हम यहाँ पर डिस्कशन कर देंगे। सो स्फेरिकल mirror के मैंने आपको दो पार्ट्स बता दिए, जो कि हमारा कनकेव और convex mirror. ये हमारे दो, ओ सॉरी कन्वेक्स, ये हमें दो टाइप के हमारे मिरर्स के बारे में।